दोस्तों पहले दूसरे वेक्तियों दोरा आपने काफी वीडियो देखे होंगे और उन वीडियो पे हमारा कुछ कमेंट भी था कि हाँ छट के उपर जो ग्रिल होता है उस पर वेंटिलेशन सिस्टम जो है वो मेरे पास उससे बहतर डिजाइन में उपलब्ध है जो मैंने इस चत में आप देख रहे होंगे कि यह बीच में एक वेंटिलेशन सिस्टम दिया हुआ है जो एयर को वेंटिलेशन तथा बारिज से बचाने के लिए है यह जैसे ग्लास है और साथ में स्टेनलेस स्टील है तो यह आपने देखा होगा कि इसके उपर टफन ग्लास सेट है और यह गैप है जो की करीब 2-3 इंची का होता है और यह गैप वेंटिलेशन के लिए है जो चारो तरफ है जैसे एक पर हमने दिखाया दूसरी तरफ यह गैप है एयर वेंटिलेशन के लिए और चौती तरफ आप उस साइड में भी देख सकते हैं कि जो गैप दिया हुआ ह इसमें टफन ग्लास और ये हमने थोड़ा सा स्लोप में इसलिए रखा हुआ है कि जब बारिस होती है छत का लेवल इधर डाउन है पानी हमको इधर ड्रेन करना है तो ग्लास भी मैंने सेटिंग ऐसे की है कि ये फिक्स एक तरह से ढाचा है जो बारिस आने के बाद से पानी को उधर की और ही लेगी जाएगा जहां से छत का पानी निकल रहा है उपर से याँ देखेंगे कि जब भी बारिस होगी तो नीचे खड़े वेक्ति को किसी साब से फेली होगी वो भी ये कखा पी अलग है तो वेंटिलेशन एयर के लिए और पानी से बचाओ के लिए यह आप अपना सिस्टम देख सकते हैं सिस्टम इतना स्ट्रॉंग है कि इसके उपर आप वॉक करके निकल भी सकते हो जिसमे आप अच्छे अगर खेल रहे हैं तो यह इसके उपर से आप निकल भी सकते हैं तो दोस्तों यही सिस्टम आप अगर रात में देख रहे हैं ग्लास और ग तो सिंबल है यह मेरे दोरा बनाएगा हुगा सिस्टम जिसमें आप प्रॉपर वेटिलेशन अपनी च्छत के ऊपर दे सकते हैं कि दूसरा कि बारिश की कितनी आंधी आये कितनी भी पहुचार किरे इसे आप बारिश को प्रॉपर वे में स्लूप दे करके रौक सकते हैं तो आप मुझसे बिना जीज़क इस कमेंट बॉक्स में लिख करके पोच सकते हैं मैं आपको पूरी तरह से बिल्कुल मदद चाहता हूँ कि अगर आपको सिस्टम अच्छा लगे तो कि अपने दोस्तों को अपने जानने वालों को शेर जरू करें ताकि उन तक यह सिस्टम की इंफर्मिशन जाए और जिन्हें यह सिस्टम पसंद आए वो अपने घर पर लगवा सके तैंक यू